जिला लेखा प्रबंदक श्रद्धा तामरकार को रंगे हातों रिश्वत लेते किया गरफतार जबलपुर लोका युक्त पुलिस ने जिला अस्पताल में छापा मार कारवाही करते हुए जिला लेक प्रभंदक श्रद्धा तामरकार को 80,000 रुपए की रिस्वत लेते हुए रंगे हाथो गरफतार किया है श्रद्धा तामरकार अपने कार्याले में ही रिस्वत ले रही थी उसी दौरान लोकायुक्त पुलिस ने उन्हें गरफतार कर लिया लोकायुक डी एसपी दिलिप जरबडे ने बताया कि शिकायत करता सुनील कुमार मिस्रा का टूर एंड ट्रेवल्स है उनकी गाड़ियां स्वास्त विभाग में अटेच है जिसका बिल लगभग 13,24,000 रुपए स्वास्त विभाग में बकाया है बिल को पास कर जारी करने का काम स्रद्धा तामरकार ही करती है जिसके लिए उन्होंने सुनील कुमार मिस्रा से एक लाग दस हजार रुपए रिशवत की मांग की थी सुनील कुमार मिश्रा कई दिनों से अपना बिल पास करवाने के लिए स्रद्धा तामरकार के पास आ रहा था लेकिन हर बार स्रद्धा के दौरा रिश्वत की मांग की जा रही थी एक लाग दसजार रुपे की रिस्पत मांगी हुई थी किसमें इसके अब इनको एक लाग दसजार रुपे की डिमांड की हुई ले वो पेमेंट के लिए बहुत काफी दनों से परिसान करके रखा है कि सुनील को मिस्ट्रा टबस बस इस्टेंट यह करीब करीब एक साल हो गया करीब अब इसे करके चलता आ रहा था अभी जाके उसने एक लाग दसे जार रुपे की डिमांड की यह करीब करीब तीन-चार दिन हो गए जादे ही हो गए करीब आज 80,000 रुपे दिया मैंने हमारे फर्यादी है सुनिल मिस्रा यह जबलपूर में मिस्रा टूर एंड ट्रेवलर्स के नाम से इनकी एजेंसी है इनके द्वारा जिला जबलपूर में स्वास्तिवाग में गाड़ियां किराय पर दी जाती है रेक्विजिशन पर गाड़िय में यहां पदस्त हैं स्रीमती सद्धा तामरकार जिला लेखा प्रबंदक है इनके द्वारा एक लाग दस जार रुपे की रिश्वत की मांग की गई थी आज हमने इने 80,000 रुपे लेते हुए पकड़ा है कारवाई जा रही है